सबसे पहले बात Ujjain की। Ujjain में राजाधिराज महाकाल का लोक बनकर तैयार है। 11 अक्टूबर को गरिमामयी समारोह में प्रधानमंत्री इस कॉरिडोर को बाबा महाकाल को समर्पित करेंगे। सरकार का मानना है कि ये कॉरिडोर आध्यात्मिक और धार्मिक पर्यटन का बड़ा केंद्र बनेगा।
श्री महाकाल लोक, महाकाल का वैभव, महाकाल की गाथा धार्मिक जानकारियों से भरपूर तो है ही, इसे पर्यटन के लिहाज से खासतौर पर डिजाइन किया गया है। यहां आने वाले श्रद्धालुओं की सुविधा का ध्यान रखा गया है। श्रद्धालु इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियों से महाकाल लोक घूम सकेंगे। जगह जगह बैठने की व्यवस्था भी की गई है। यहां मूर्तियों का वैभव और सुंदरता देखते ही बनती है, लेकिन श्रद्धालु सिर्फ इन्हें देखेंगे ही नहीं, बल्कि इन मूर्तियों से जुड़ी गाथा को भी जान सकेंगे। इसके लिए मूर्तियों में QR code होगा, जिसे स्कैन करते ही पूरी जानकारी श्रद्धालुओं के मोबाइल में आ जाएगी। सीएम शिवराज सिंह चौहान मानते हैं कि बाबा महाकाल का दरबार आस्था का बड़ा केंद्र है। श्रद्धालु यहां आएंगे ही और अब ये धार्मिक और आध्यात्मिक पर्यटन का केंद्र भी बनेगा और आर्थिक गतिविधियों को भी गति मिलेगी।
देखिए, आस्था का केंद्र है और वहाँ निश्चित तौर पर दर्शन करने लोग आएंगे ही, तो श्रद्धा के साथ साथ ये पर्यटन जो बढ़ेगा, यह आध्यात्मिक पर्यटन, धार्मिक पर्यटन, आस्था का पर्यटन, उससे आर्थिक गतिविधियां भी बढ़ेंगी।
शिवराज सरकार के लिए श्री महाकाल लोक आस्था और श्रद्धा के साथ नई पहचान देने वाला विषय भी है। कॉरिडोर के विस्तार के बाद महाकाल मंदिर का परिसर 2 से बढ़कर 20 हेक्टेयर हो जाएगा। महाकाल परिसर उत्तर प्रदेश के काशी विश्वनाथ कॉरिडोर से 4 गुना बड़ा होगा। सरकार मानती है कि राम जन्मभूमि अयोध्या के राम मंदिर, काशी विश्वनाथ के कॉरिडोर के बाद श्री महाकाल लोक की पहचान भी दुनिया में बनेगी और जो श्रद्धालु अयोध्या और काशी का वैभव देखने जाएंगे वो Ujjain जरूर आएंगे।
श्री राम भगवान अयोध्या में काशी विश्वधाम हो, अब उसके बाद श्री महाकाल लोक का भी यश कीर्ति वैभव पूरे राष्ट्र में आए। इसको राष्ट्र से, देश से सारे लोग जिस प्रकार से काशी विश्वनाथ धाम जाते हैं, अयोध्या जाते हैं, मैं कहता हूं कि एक योजनाबद्ध तरीके से भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने एक इस श्री महाकाल लोक का जो विकास और प्रगति का वैभव आम जनता को समर्पित करने का प्रयास किया है।
पूरे देश के साथ साथ पूरे विश्व के मानचित्र पर महाकाल नगरी का नाम आ गया है। मैं तो ये समझता हूँ कि महाकाल देश में आदमी जो भी जाना चाहेगा, अगर अयोध्या जाएगा तो बाबा महाकाल लोक भी आएगा।
काशी विश्वनाथ कॉरिडोर और अब Ujjain में श्री महाकाल लोक धार्मिक पर्यटन और आध्यात्मिक पर्यटन के तौर पर नई पहचान बनेगी, जो आस्था के साथ साथ आर्थिक समृद्धि के लिहाज से भी बेहद खास है। Bureau report, Bansal news, Bhopal.